अनगली बाड़ी खबर बता दे आपको पंजाब के पूर्वडीजीपी मौहमद मुस्तफा का बड़ा बयान आया है सामने नफजोट सिंग सिध्धु के सलाकार का पद लेने से इंकार कर दिया है उनने सिद्धू ने मौमद मुस्तफा को सलाकार के पद पर नियुक्त किया था कहा मुझे इस पद के काबल समझने के लिए नवजोज सिद्धू का अभार लेकिन पद वो नहीं संभाल पाएंगे ऐसा उनकी तरफ से का गया है उन्हें अभार वियक्ट किया नवजोज सिद्धू का उन्हें चुनने के लिए लेकिन बड़ा बयान देती हुए पूर डिजबी मौमद मुस्तफा की तरफ से सलाकार पद लेने से इंकार कर दिया गया है नवजोज सिंग सिद्धू की तरफ से मौमद मुस्तफा को सलाकार के पद पर अपने न्यूक्त किया गया था लेकिन मौमद मुस्तफा की तरफ से इसको लेकर इंकार कर दिया गया ये इस वक्त की बड़ी खबर पंजाब से जुड़ी आपको बता रहे हैं पंजाब के पूर्व डीजीपी है मुहमद मुस्तफा जिनकी तरफ से नवजोज सिंग सिदू के सलाकार का पद लेने से इंकार कर दिया गया है नवजोर सिंग सिद्धू की तरफ से अपने सलाकार का पद हुने दिया गया था लेकिन उन्होंने आभार व्यक्ट करती हुए नवजोर सिंग सिद्धू का इंकार कर दिया है इस बात से पद ग्रहेंड करने से नवजोर सिंग सिद्धू की तरफ से सलाकार के तोर पर नियूप्टी की गई थी मुहमद मुस्तफा की अभार उन्होंने व्यक्ष किया नवजोड सिंग सिद्धु का की नवजोड सिद्धु ने उन्हें इस काबिल समझा लेकिन वो ये पत्त ग्रेंड नहीं कर पाएंगे ये बड़ा बयान दिया गया है पूर्व डीजीपी की तरफ से जिनने नवजोज सिंग सिद्धू की तरफ से पद भार दिया गया था अपने सलाकार का तो बड़ा बयान मौमद मुस्तफा की तरफ से जो की पंजाब के पूर्व डीजीपी हैं पंजाब के डीजीपी रहे हैं मौमद मुस्तफा जिनकी तरफ से नफजोट सिंग सिद्धू के सलाकार का पद लेने से इंकार कर दिया गया है बता दे नफजोट सिंग सिद्धू ने मौमद मुस्तफा को सलाकार के पद पर न्यूक्त किया था जादा जानकारी के साथ फोन लाइन पर नितिका जुर गई हैं नितिका इंकार कर दिया है पूर्व डीजी पी ने नहीं ले पाएंगे नवजोर सिंग सिद्धू के सलाकार का पत अब यह देविच मौहमत मुस्तफा ने साफ़तर दे कि ओना ने इनकार कर देता है एडवाईजर बननों लाइकि उना ने किया कि पिछले साड़े चार साल देविचे शुकर है मेरे बारे किसे नद्दा सूच जा क्योंकि तो अंदाजी कि लगातार मौहमत मुस्तफा कोट द होना चाहिए था पर दिंकर गुपता नो डीजी पिना रिता सिगा उस तो बार तो ही लगातार मौहमत मुस्तफा काप्टेन सरकार तो ना राज नदर आ रहे सीगे रजिया सुल्ताना दिकाल किती जावे जड़े ना दे पत्नी है ओहो कैबिनेट मिनिस्चर ने ते रजिय सुल्ताना भी काफी क्लोर जूर्य ने कैप्टेन अमनींदर सिंगा देपैला दसे जारे सी पर जदो द था मौहमेद मुस्तफा यूण कर दिया मोहमद मुस्तफा ने इसके पीछे का कारण क्या समझे इस लिए इस लिए मैं इंकार कर दा यह उनने वही किया है कि जिली भी इस बारे जानकारी जिए ओदे दिती आला कमानू ते किया है कि जे कॉंग्रेस ली मैं कुछ भी कार सगता हो है मैं करूंगा पर पॉलिटिकल रोल नहीं मैं फिक नहीं बैटा यह ओ नवलो जानकारी दे रही है ओडिसी के जी बिलकुल तो यह बड़ी ख़बर अपनी दर्शकों को बता रहे हैं मौमद मुस्तफा जो की पूर डीजीपी पंजाब के इंकार उन्होंने कर दिया है और दो का जिकर आपने किया नितिका चुकि सिद्धू की तरफ से मौमद मुस्तफा को इस पद के लिए चुना गया चुकि अब उनकी तरफ से इंकार कर दिया गया है तो अब अगला सलाकार कौन हो सकता है मौमद मुस्तफा की जगा नवजोर सिद्धू का देखो ये दिखना काफी ज़्यादा एहागी ते एही कान है कि नव्जो सिंह सिद्थू ने विश्वास कर दे हुए मोहमद मुस्तफा नो एडवाइजर लगाया सी गा पर वून मुस्तफा ने साफ़ता दे इनकार कर देता है पर चार उनना ने मेंबर लगाया सी के पहले मुहम्मद मुस्तफा ने इंकार किता है दिखना ओविगा कि बाकी तिन जड़े एडवाइसर लगाये हुएने की ओहो नव्जो सिंग सितू दे नाल ही चलनगे पर एहे जरूर है कि मुहम्मद मुस्तफा एक वड़ा ना नाल ही साब का डीजीपी पर नावलू भी एक जरूर कही गई है कि सारे चार साल दे विचे किसे ने था मेरे बारे सोचा क्योंकि ये विवाद जड़ाये मुहम्मद मुस्तफा था काफी देर तो क्याप्टन सरकार देना चाल रहे है तो ना खुश भी थी क्योंकि ओना था कि जिस कुर्सी ते आज दिंकर गुपता आपका